अर्विन केजरिवाल ने कहा परटी में या तो वो रहेंगे या मैं आम आदमी परटी में रहिवार को हंगामेदार राष्ट्य परिशत की बैठक में आपके चार सिंस्थापक सगस्यों योगेंदर यादव, प्रशान भूशन, आनन्द कुमार, अजित जा को कारेकारणी से बाहर कर दिया गया 311 सदसी राष्ट्य परिशत में दोनों को बाहर किये जाने संबंधी प्रस्ताओं के पक्ष में 247 और विपक्ष में 8 वोट पड़े आपकी राष्ट्य परिशत की बैटग में पारटी सयोजक वदिली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल द्वारा दिये गए भाषन का वीडियो फूटेज जारी कर दिया गया है भाषन में केजरिवाल ने संस्थापक सदस से वो प्रशान भूशन वो योगेंदर रयादव पर जोड़दार हमला बोलने के साथ ही यह एलान भी किया कि राष्टिय कारे करनी में या तो वे लोग रहेंगे या फिर मैं पारटी बनाने में किये गए संघर्ष की याद दिलाते हुए उन्होंने कहा कि उन्होंने जान जोखिम में डालकर ही पारटी बनाई है इसलिए वाइसे बिखरने नहीं देंगे केजरिवाल ने प्रशान भूशन वर योगेंद रयादाव पर धुका धड़ी वस साजिश रचने का आरोप लगाया उन्होंने कहा कि दोदोनेता पिछले एक साल से उन्हें संयोजग पत से हटाने तदा विदान सभा चुनाओं में हराने की राजनिती करते रहे हैं बारिश से कश्मीर के हालाद बिगडे बाड का अलर्ट जारी भारती रज जम्मू और कश्मीर के ज़्यादातर हिस्सों में हुई बारिश के कारण श्री नगर और दक्षिन कश्मीर के संगम इलाके में जेलम नदी का पानी सोंवार को खत्रे के निशान के उपर पाज गया जिसके मद्दे नजर बाड का अलर्ट जारी करके लोगों को सुरक्ष स्थानों पर ले जाने को कहा गया है बाड के खत्रे के चलते जम्मू और कश्मीर में फिर से पिछले साल की तरह ही इस बार भी लोगों में भय व्याप्त हो गया है पहले से ही दर्बदर इस राज्य के लोगों के अभी आशियाने ठीक से जम्मे भी नहीं है कि सरकार ने लोगों को सुरक्ष स्थानों पर ले जाने के लिए कहा